हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं CUET की। तो भाई एडमिशन स्टार्ट हो गए CUET के। अब भाई समस्या है दिमाग में कि कौन सा यूनिवर्सिटी अच्छा है, कौन सा बुरा है, क्या कैसी यूनिवर्सिटी में व्यवस्थाएं हैं, क्या क्या फैसिलिटीज हैं, Placement कैसा है, सारी चीजें। तो उसी के लिए हम क्या करके आए हैं, हर एक यूनिवर्सिटी का ओवरव्यू आपको हर एक छोटी बड़ी जानकारी यहाँ इस वीडियो में इस चैनल के माध्यम से दे रहे हैं। आपको क्या करना है कि भाई वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करना है, दोस्तों में शेयर जरूर करना है ताकि उन तक भी ये जानकारी पहुंचे, और चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि हर एक छोटी बड़ी जानकारी CUET की यही आपको सबसे पहले मिले। अभी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Central Tribal University. ये कहाँ की है? आंध्र प्रदेश की है। कैसी यूनिवर्सिटी है, क्या ओवरव्यू है, किस प्रकार के Placement की क्या फैसिलिटी है, सारी चीजें हम यहाँ इस वीडियो में हम पूरी ट्राइबल यूनिवर्सिटी जो है सेंट्रल यूनिवर्सिटी कहाँ की, आंध्र प्रदेश की, उसकी बात करने वाले हैं। तो इसके बारे में अगर बात करी जाए तो क्या बात करें इसकी, Central Tribal University जो है आंध्र प्रदेश में, यहाँ पर ये अलग-अलग प्रोग्राम बहुत सारे, जैसे कि यूजी प्रोग्राम, पीजी प्रोग्राम और इंटीग्रेटेड बहुत सारे कोर्सेज हैं जिनके लिए कोर्सेज ऑफर करती है। Admission to these courses entrance based, मतलब पहले एंट्रेंस बेस्ड हुआ करते थे, अभी भी है, अलग-अलग एंट्रेंस ना होके अब जो पर्टिकुलर एंट्रेंस है उस पर ही क्या हो रहा है, एडमिशन कर रहे हैं। Student needs to fulfil minimum eligibility, जो भी मिनिमम Eligibility क्राइटेरिया है वो बच्चों को क्या है फुलफिल करना होगा, तभी ये क्या है उसके लिए एलिजिबल हो पाएंगे अगर एडमिशन चाहते हैं तो। यूजी कोर्सेज की अगर बात करी जाए तो यूजी कोर्सेज के लिए यूनिवर्सिटी ने CUET का जो प्रोग्राम है, जो 2022 के एग्जामिनेशन CUET यूजी प्रोग्राम के हुए हैं, जो एनटीए कंडक्ट कराई है, उसके माध्यम से ही ऑफर किए जाएंगे, ऐसा इन्होंने कहा है। हाईलाइट्स देख लेते हैं क्या कैसा एस्टैब्लिशमेंट की बात करें तो 2019 में एस्टैब्लिश्ड ये यूनिवर्सिटी है, Central Tribal University of Andhra Pradesh public university है। यूजीसी ने इसको अप्रूव्ड किया हुआ है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ही तो है, और अगर सेट करें तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इसको सेटअप किया गया है। अगर मॉनिटर की बात करें, मेंटर जो है यूनिवर्सिटी वो कौन सी है, आंध्रा यूनिवर्सिटी है जो मेंटर है इसकी, किसकी, Central Tribal University of Andhra Pradesh की। एंट्रेंस एग्जाम की बात करें तो यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जाम होता है, होता था, अभी तो कुछ कुछ प्रोग्राम में है, बाकी में नहीं है। इसको बोलते हैं Central Tribal University of Andhra Pradesh central entrance test, है ना, या हाँ। और कोर्सेज की बात करें तो PG courses, integrated courses, PG diploma courses, ये सभी कोर्सेज ऑफर किए जा रहे हैं ये ट्राइबल यूनिवर्सिटी ऑफ आंध्र प्रदेश के द्वारा। पॉपुलर कोर्सेज हैं यहाँ पर MSc, MSW, BSc plus MSc का इंटीग्रेटेड कोर्स। तो भाई क्या-क्या है ये सारी चीजें देख लेते हैं। यहाँ पर।
एप्लीकेशन मोड की बात करें तो सारी की सारी एप्लीकेशन जो है वो ऑनलाइन मोड में ही व्यवस्था अब कर दी गई है एप्लीकेशन की। एडमिशन क्राइटेरिया में आपको क्या है, दो क्राइटेरिया है, एक तो मेरिट बेस्ड या एंट्रेंस टेस्ट जो है उसके बेसिस पर आपको एडमिशन दिया जा सकता है। कैंपस की बात करें तो भाई 525 एकड़ का ये कैंपस है Central Tribal University of Andhra Pradesh का। फैसिलिटीज में देखें तो लाइब्रेरी फैसिलिटी है, लेबोरेटरी है भाई, ट्रांसपोर्ट की व्यवस्था है, कंप्यूटर इंटरनेट की व्यवस्था है, और क्या ही चाहिए, ठीक है। ऑफिशियल वेबसाइट है, अगर आप ये एडमिशन करना चाह रहे हैं तो इसी के थ्रू ही ये सारी चीजें होगी, जो क्या है C T U A P dot I N, ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसके माध्यम से ही आपको ऑनलाइन क्या है एडमिशन प्रोसेस करना है। एडमिशन क्राइटेरिया और प्रोसेस की बात करी जाए तो सबसे पहले क्या है कि CUET UG 2022 के ये जो रिजल्ट हैं वो आ तो चुके ही हैं, आप सभी को पता है। उसके बाद ही क्या है अलग-अलग यूजी कोर्सेज के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। सो अगर आप Central Tribal University of Andhra Pradesh में एडमिशन चाहते हैं तो उनको क्या करना होगा, एडमिशन प्रोसेस जो है प्रक्रिया है उसको फुलफिल करना होगा। CUET exam हो गया है, यूजी का रिजल्ट डिक्लेयर भी हो गया है, अब ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर दिए गए हैं। तो इस वेबसाइट पर जाना है Central Tribal University of Andhra Pradesh वाली, और उसमें क्या है आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद मेरिट लिस्ट जो है वो क्या है जनरेट करी जाएगी इनके द्वारा, और वो मेरिट लिस्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर मिलेगी, जिसके बाद अगर आपको मिल जाता है यूनिवर्सिटी में एडमिशन तो आपको फी वगैरह सबमिट करनी है और प्रोग्राम आपका चालू हो जाएगा। क्या क्या कोर्सेज और उनकी क्या फीस है जो प्रोवाइड करती है Central Tribal University of Andhra Pradesh. तो अगर बात करें एमएससी प्रोग्राम जो है, दो कोर्सेज हैं इसके, इसकी फी क्या है वेरी करती है, तो एक बार प्लीज चेक कर लीजिएगा, इसलिए जानबूझ के गलत लिखने से अच्छा है हमने लिखा नहीं है, ठीक है। बहुत अच्छी बात है, ग्रेजुएशन में 50% आपकी क्या है यहाँ पे मार्क्स होने चाहिए, क्योंकि एमएससी प्रोग्राम है ना भाई, मास्टर प्रोग्राम है, तो ग्रेजुएशन में 50% जो भी है स्ट्रीम उससे आपके 50% मार्क्स होने चाहिए, और CUET पीजी का एग्जाम आपने दिया हो उसके बेसिस पर आप एमएससी प्रोग्राम यहाँ पर कोर्स ऑफर किया जा रहा है, उसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। एमबीए या पीजीडीएम के कोर्सेज हैं, तो भाई एक कोर्स है यहाँ पे, इसकी भी फीस हमने नहीं लिखी हुई है। ग्रेजुएशन आपने किया हो किसी स्ट्रीम से, 50% आपके मिनिमम एग्रीगेट मार्क्स होने चाहिए। CUET पीजी वाला जो है आपने एंट्रेंस एग्जाम दिया हो और उसके मेरिट के बेसिस पे, उसके स्कोर के बेसिस पर ही आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। MSW master of social worker का ये एक कोर्स है यहाँ पर जो अवेलेबल है, ऑफर किया जा रहा है। यहाँ पर ग्रेजुएशन आपको 50% और CUET पीजी का एग्जामिनेशन आपने दिया हो उनके बेसिस पर ही ये प्रोग्राम में एडमिशन आपको मिल सकता है। अगेन बात करें एमए की, तो एमए प्रोग्राम के तीन कोर्सेज यहाँ पे अवेलेबल हैं अलग-अलग स्ट्रीम में, जिसके लिए आपको 50% से ग्रेजुएशन करना होगा, 50% एग्रीगेशन मार्क्स से, और CUET पीजी का एग्जाम आपने दिया हो उसके स्कोर कार्ड पर आप एलिजिबल हो पाएंगे। एमजेएमसी का एक कोर्स अवेलेबल है, ठीक है, जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन है ये मास्टर ऑफ, ठीक है, इसमें ग्रेजुएशन 50% और CUET पीजी। तो ये सारे के सारे पीजी कोर्सेज अवेलेबल थे जो कहाँ है सी मतलब जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी और Central Tribal University of Andhra Pradesh इसमें। बाकी बैचलर प्रोग्राम्स जो है मतलब यूजी प्रोग्राम है उसमें बीएससी प्लस एमएससी इंटीग्रेटेड कोर्स है भैया, 3200 फर्स्ट ईयर की फी है यहाँ पर, ठीक है, और ट्वेल्थ होना आपकी अनिवार्य है, याद रखिएगा। BBA plus MBA integrated programme है, 2900 फर्स्ट ईयर की फीस है, ट्वेल्थ पास होना यहाँ पर आपकी Eligibility है। एमएससी, एमएससी अगर आप करना चाह रहे हैं तो 3600 फर्स्ट ईयर फी है, ग्रेजुएशन आपकी मस्ट है, और बाकी की CUET का जो पीजी एग्जामिनेशन है, पीजी डिप्लोमा अगर आप करना चाह रहे हैं तो 5000 रुपीज टोटल फीस है यहाँ पे ग्रेजुएशन होना, क्योंकि भाई ग्रेजुएशन के बाद ही तो पोस्ट ग्रेजुएशन का डिप्लोमा करेंगे ना आप। एमएसडब्ल्यू प्रोग्राम के लिए 3200 रुपए जो है फर्स्ट ईयर की फी है। Bachelor of social work degree जो है वो आपने की हो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा आपको CUET प्रोग्राम भी, एमजेएमसी मतलब master of journalism and mass communication, 3200 रुपए जो है फर्स्ट ईयर की फी है यहाँ पर, और ग्रेजुएशन आपकी Eligibility में इंपॉर्टेंट है। और बाकी के जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन है CUET UG programme UG courses के लिए, पीजी प्रोग्राम पीजी कोर्सेज के लिए, मतलब पीजी एंट्रेंस एग्जाम। चलिए स्कॉलरशिप्स की बात करें तो भैया ये जो है अलग-अलग स्कॉलरशिप प्रोवाइड कराती है central tribal university of Andhra Pradesh. यहाँ पर आप जन्मभूमि स्कॉलरशिप को भी अप्लाई कर सकते हैं। University assist the student to enrol by Janmabhoomi scholarship portal which maintain by the state government. State government जो आंध्र प्रदेश की है वो ये जन्मभूमि स्कॉलरशिप पोर्टल जो है वो देखती रहती है, उस पर अप्लाई करना है और ये स्कॉलरशिप आप प्राप्त कर सकते हैं यहाँ से। साथ ही साथ government of Andhra Pradesh give the scholarship based on certain criteria. जो अलग-अलग क्राइटेरिया है इसमें बच्चों की Eligibility हो, अलग-अलग इनकम पेरेंट्स की जो है उसके बेस पे बहुत सारी अलग-अलग स्कॉलरशिप प्रोवाइड करी जाती है। फैसिलिटीज की बात करें सीयू जो central tribal university of Andhra Pradesh है तो उसमें लाइब्रेरी हमने देखी ली थी, लेबोरेटरी है, कंप्यूटर, इंटरनेट, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी और हॉस्टल इत्यादि की बहुत सारी फैसिलिटीज है। इसी के साथ भी बात हो जाती है क्या, देखिए यार 2019 में ये स्टैब्लिश्ड हुई है यूनिवर्सिटी, तो बहुत ज्यादा तो इसके बारे में है नहीं क्योंकि अभी तो शुरू ही हुई है ना यार, है ना, अभी तो इनका जलजला बाकी है, है ना। तो आप नए पहले आए पहले पाए वाली ये यूनिवर्सिटी है और बहुत अच्छी यूनिवर्सिटीज हो सकती है आप लोगों के द्वारा, तो बिल्कुल बेफिक्र रहिए, अच्छी यूनिवर्सिटी है। जो जो जानकारी मिली वो सब हम आपके सामने यहाँ central tribal university of Andhra Pradesh की लेके आए हैं। आपको करना क्या है, वीडियो को लाइक करना है, पसंद आए तो दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि हर CUET की खबर आपको यहीं सबसे पहले मिले। और अगले कॉलेज की पूरी जानकारी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and.